Hello friends, welcome to my channel Ram technical help. So friends, अगर आपने फ्रेश विंडोज इंस्टॉल किया है या फिर आपने सिस्टम रिस्टार्ट या रिबूट किया है तो क्या होता है, आपको ये एरर आ रहा है कि आपके स्क्रीन के अंदर SupportAssist का एक एरर आ जाता है, जहां पर आपका विंडोज यहां पर अटक जाता है और इसके आगे आपका सिस्टम जाता नहीं है और यहाँ पर ही ये स्टक रहता है काफी देर तक जब जब भी आप विंडोज स्टार्ट करते हो। तो फ्रेंड्स, इसको आपको कैसे फिक्स करना है और यहाँ पर इस पर आपको क्या-क्या सेटिंग्स करना है, हम लोग सब इस वीडियो के अंदर जानने वाले हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और पहली बार आए हैं, प्लीज सब्सक्राइब my channel. ऐसी बहुत सारी वीडियो यहाँ पर आपको मिल जाएंगी, चाहे वो लैपटॉप, डेस्कटॉप, यूट्यूब या फिर आपको किसी भी सॉफ्टवेयर में किसी भी टाइप का प्रॉब्लम आ रहा है तो हर टाइप का फ्रेंड्स आपको यहाँ पर वीडियो मिल जाएगा। तो आपको क्या करना है फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको शटडाउन बटन पर क्लिक करना है। जो ये यहाँ पर एक शटडाउन दिख जाएगा आपको, या फिर आप यहाँ पर मैनुअली अगर यहाँ पर शटडाउन नहीं आ रहा है ऑप्शन तो आप यहाँ पर इसको बंद कर दीजिए। यहाँ पर जो पावर ऑप्शन है यहाँ पर आप दबा के रखिए थोड़ी देर, ये बंद हो जाएगा। अभी फिलहाल के लिए यहाँ पर मैं शटडाउन कर देता हूँ और यहाँ पर इसको वापस से स्टार्ट करूंगा। और इसको वापस से आपको स्टार्ट करना है। स्टार्ट करने के लिए आप पावर बटन पर क्लिक करेंगे, इनेबल करेंगे जैसे ही इसको, तो आपको F2 press करना है बायोस में जाने के लिए। जैसे कि आपका यहाँ पर स्टार्ट के बाद मेरा F2 press करने से बायोस में जाता है। आपका कोई भी की से भी जा सकता है, जैसे F12 है, F8 है, तो आप यहाँ पर ये बायोस में जाने के लिए ये की का यूज कर सकते हो। तो फिलहाल हम लोग इसको कर, क्या करेंगे, स्टार्ट करेंगे और F2 press करेंगे। F2 press करना आपको फास्ट। ये बायोस में जाने के लिए मैं यहाँ पर क्लिक कर रहा हूं। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पर हम लोग बायोस के अंदर आ चुके हैं। अभी यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको जो आपका बायोस है वो ओपन हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर आपको एक बूट सीक्वेंस का ऑप्शन मिलेगा। ठीक है, यहाँ पर आपको बूट सीक्वेंस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको जो ये दो ऑप्शन मिल रहे हैं, लेगेसी एंड UEFI, यहाँ पर आपको लेगेसी वाला ऑप्शन सिलेक्ट करना है। लेगेसी वाला ऑप्शन सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको जो सिक्योर बूट है यहाँ पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद सिक्योर बूट इनेबल वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आप अगर ये इनेबल्ड है तो आप इसको डिसेबल कर लीजिए। ओके, उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर अप्लाई बटन पर क्लिक करना है और यहाँ पर इसको ओके कर देना है। अभी इसको एग्जिट कर देना है।
और एग्जिट करने के बाद यहाँ पर ये शटडाउन रिस्टार्ट हो जाएगा आपका मशीन। तो फ्रेंड्स इधर आप देख पा रहे थे कि आपका यहाँ पर एरर आ जाता था जब आप विंडोज स्टार्ट करते थे, ठीक है। तो अभी वो एरर हम लोगों को आया नहीं है। अभी हम लोग इसको विंडोज के अंदर लॉगिन करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर ये विंडोज आ गया, हमारा स्क्रीन आ गया हमारे सामने। अभी हम लोग क्या करेंगे, इस पर लॉगिन कर देंगे। तो फ्रेंड्स इधर आप देख पा रहे हो कि यहाँ पर हम लोग अपने लैपटॉप के अंदर एंटर हो गए हैं और जो हम लोगों को एरर आ रहा था अभी वो नहीं आ रहा है। I hope आप समझ गए होंगे कि आपको अगर ये एरर आ रहा है सॉफ्टवेयर असिस्ट वाला, तो वो आपको कैसे फिक्स करना है। अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा और हेल्पफुल लगा और इससे आपको कुछ प्रॉब्लम आपका फिक्स हो गया है तो प्लीज सब्सक्राइब माय चैनल और बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो यूट्यूब पर अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए, ठीक है। Thank you so much.